नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है ऋषिकेश और स्वागत है आप सबका आज की इस वीडियो में, जहां पे हम बात करने वाले हैं Maruti Suzuki Dzire LXi facelift model के बारे में। तो चलिए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, डिज़ायर जो है सिर्फ पेट्रोल में अवेलेबल है और यहाँ पे ये जो सामने आप वेरिएंट देख रहे हैं ये आपको मिलेगा 1.2 litre four cylinder BS6 petrol engine के साथ। इसके अलावा आपको टोटल दो साल और चालीस हज़ार किलोमीटर तक की वारंटी ऑफर की गई है। कीमत की अगर बात करें तो इसकी एक शोरूम प्राइस है 5.94 लाख रुपीस और ऑन रोड ये आपको मिल जाएगी लगभग 6.90 लाख रुपीस तक। बाकी एएमटी का ऑप्शन आपको इसमें बेस मॉडल को छोड़कर सभी मॉडल्स में मिलेगा। चलिए अब देखते हैं इस गाड़ी की फ्रंट प्रोफाइल को। तो यहाँ पे आपको मिलेगी इसकी कैस्केड ग्रिल, जहाँ पे बीच में दिया है सुजुकी का लोगो। अपर मॉडल्स में आपको क्रोम सराउंडिंग का ऑप्शन भी मिलेगा। साइड में दिए हैं हैलोजन रिफ्लेक्टर हेडलैम्प्स, इसी के अंदर आपको टर्न इंडिकेटर्स भी मिलेंगे। नीचे की तरफ आपको फॉग लैम्प के लिए प्रोविज़न मिलेगा। फॉग लैम्प्स इस मॉडल में प्रोवाइड नहीं किए गए हैं। और ये इसके बोनट का लुक आप देख सकते हो, ऑलमोस्ट प्लेन बोनट दिया है। यहाँ पे मिलेंगे दो वाइपर्स, दो वॉशर्स के साथ। और ये इसके रूफ का लुक आप देख सकते हो। ए पिलर, बी पिलर और सी पिलर आपको बॉडी कलर में मिलेगा। ओ आर वी एम दिया है ब्लैक कलर में। टर्न इंडिकेटर्स आपको मिल जाएंगे फेंडर के ऊपर। व्हील्स की अगर बात करें तो यहाँ पे आपको 14 इंचेस के स्टील व्हील्स मिलेंगे। व्हील कैप का ऑप्शन नहीं दिया है। और इनकी टायर साइज़ है 165 बाई एटी आर फोर्टीन की। व्हील बेस आपको मिलेगा 2450 एम एम का और ग्राउंड क्लियरेंस दिया है 170 एम एम का। यहाँ पे डोर हैंडल्स आपको मिल जाएंगे पूरे ब्लैक कलर में। आप चाहो तो इन्हें बॉडी कलर में रीपेंट भी करवा सकते हो। ये इसका बी पिलर। चलते हैं पीछे की तरफ तो कुछ इस तरह से दिखाई देती है इस गाड़ी की ड्राइवर साइड प्रोफाइल। चलिए अब देखते हैं इस गाड़ी की रियर प्रोफाइल को। तो यहाँ पे रूफ के ऊपर आपको मिलेगा माइक्रो एंटीना। रियर में डीफॉगर्स का ऑप्शन आपको नहीं मिलेगा, अपर मॉडल्स में ये आपको मिल जाएगा। यहाँ पे दिया है high mount stop lamp, Suzuki का लोगो, डिज़ायर की बैजिंग और ये इसके एलईडी टेल लैम्प्स आप देख सकते हो। इसी के अंदर आपको टर्न इंडिकेटर्स और बैक साइड फॉग लैम्प्स भी मिलेंगे। सेफ्टी में आपको मिल जाएंगे चार रियर पार्किंग सेंसर्स, लेकिन कैमरा आपको इसमें नहीं मिलेगा। इसके अलावा रिफ्लेक्टर्स का ऑप्शन भी आपको मिलेगा। सस्पेंशन सेटअप की अगर बात करें तो फ्रंट में लगा है मैक पियर्सन स्ट्रट और रियर में दिया है टॉर्शन बीम सस्पेंशन। फ्रंट में डिस्क और रियर में ड्रम ब्रेक्स ऑफर किए गए हैं।
चलिए अब ओपन करते हैं इसके बूट लीड को। तो इसे आपको अंदर से ही ओपन करना होगा, क्योंकि रियर में आपको इलेक्ट्रिक टेलगेट रिलीज़ का ऑप्शन नहीं मिलेगा। ये आपको मिलता है अपर वेरिएंट्स में। इसमें जो है आपको टोटल 378 लीटर का बूट स्पेस मिलेगा। ऊपर की तरफ दिया है एक लगेज हुक। बूट लैम्प का ऑप्शन आपको यहाँ पे नहीं मिलेगा। और नीचे की तरफ रखा है इसका स्पेयर व्हील। इसी के साइड में आपको इसका जैक भी देखने को मिलेगा। और इसकी टायर साइज़ है 165 बाई एटी आर फोर्टीन की। इसके अलावा इसके रियर सीट को आप फोल्ड नहीं कर सकते। यहाँ पे रखा है इसका टूल किट। और बूट लीड को बंद करने के लिए आपको ऊपर की तरफ ग्रैब हैंडल का ऑप्शन नहीं मिलेगा। अब देखते हैं इस गाड़ी की को ड्राइवर साइड प्रोफाइल को। तो यहाँ से आप इसमें फ्यूल भर सकते हो और इसकी फ्यूल टैंक कैपेसिटी है 37 लीटर्स की। चलिए बात करते हैं डायमेंशंस की। तो इसकी लेंथ है 3995 एम एम, विड्थ है 1735 एम एम, हाइट है 1515 एम एम, कर्व वेट आपको मिलेगा 898 किलो का और इसकी टर्निंग रेडियस है 4.8 मीटर्स की। चलिए अब चलते हैं गाड़ी के अंदर। तो ये रही इसकी कीज़। तो यहाँ पे आपको टोटल दो कीज़ मिलती है, दोनों भी नॉर्मल कीज़ है। चलिए डोर ओपन कर लेते हैं। तो इसके डैशबोर्ड का लुक आप देख सकते हो। डोर्स का लुक भी मैं आपको दिखा देता हूँ। तो डोर के ऊपर आपको मिलेगा map pocket, one litre bottle holder, फिर दी है स्पीकर ग्रिल, लेकिन स्पीकर्स आपको इस मॉडल में नहीं मिलेंगे। इसके अलावा विंडोज़ को आपको मैन्युअली अप और डाउन करना होगा। उसके बाद आपको मिलेगा inside door handle fixed handrest के ऊपर। ऊपर की तरफ दिया है डोर लीवर, यहाँ पे आपको लॉक अनलॉक का ऑप्शन भी मिलेगा। और ये इसके ओ आर वी एम का लुक आप देख सकते हो। अब देखते हैं इसके पेडल्स को। तो यहाँ पे डेड पेडल का ऑप्शन भी दिया है और यहाँ से आप इसके इंजन बे को ओपन कर सकते हो। इसके अलावा सीट को आपको फॉरवर्ड और बैकवर्ड मैन्युअली एडजस्ट करना होगा। यहाँ पे आपको लीवर मिलेगा। नीचे की तरफ दिया है फ्यूल लीड और बूट लीड को ओपन करने के लिए लीवर। इसके सीट में आपको सिर्फ बैक एडजस्ट का ऑप्शन मिलेगा, हाइट एडजस्ट का कोई भी ऑप्शन नहीं दिया है। सीट्स की अगर बात करें तो आपको फैब्रिक सीट्स मिलेगी और हेडरेस्ट आपको मिलेंगे फिक्स्ड, इन्हें आप एडजस्ट नहीं कर सकते। और ये इसके डैशबोर्ड का लुक आप देख सकते हो, काफ़ी स्पोर्टी डैशबोर्ड दिया है। ये रही ड्राइवर साइड एसी वेंट, आप इसे यहीं से ऑन ऑफ भी कर सकते हो। नीचे की तरफ आपको मिलेगा ऑटो इग्निशन ऑन ऑफ। फिर सबसे लास्ट में दिया है हेडलैम्प बीम एडजस्टर। इसमें आपको एनालॉग डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर मिलेगा जो शो करता है trip meter, average fuel consumption, distance to empty, digital clock, low fuel and door ajar warning और इंस्टेंटेनियस कंजम्पशन जैसे फीचर्स। लेकिन यहाँ पे आपको टैकोमीटर नहीं मिलेगा।
चलिए अब देखते हैं इसके स्टीयरिंग व्हील को। तो स्टीयरिंग व्हील जो है आपको फ्लैट बॉटम मिलेगा, जो कि स्टैंडर्ड है अक्रॉस ऑल वेरिएंट्स, लेकिन इसके ऊपर जो है स्टीयरिंग माउंटेड कंट्रोल्स आपको नहीं मिलेंगे। बीच में दिया है सुजुकी का लोगो, नीचे की तरफ लिखा है इसके एयर बैग के बारे में और इसी के अंदर आपको हॉर्न भी मिलेगा। टॉगल्स की अगर बात करें तो राइट साइड में आपको मिलेंगे लाइट और इंडिकेटर के कंट्रोल्स और वहीं पे लेफ्ट साइड में दिए है वाइपर और वॉशर के कंट्रोल्स। यहाँ पे आपको मिलेगा हज़ार्ड लाइट का स्विच और ये इसकी एसी वेंट्स। नीचे की तरफ आपको स्टीरियो के लिए प्रोविज़न मिलेगा, तो आप अपनी रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग यहाँ पे वन डिन या फिर टू डिन का म्यूज़िक सिस्टम लगवा सकते हो। और ये रहे इसके एसी और हीटर के सेवरल कंट्रोल्स, मैनुअल एसी आपको मिलेगा। इसके नीचे दिया है एक 12 वोल्ट का चार्जिंग सॉकेट, ताकि आप अपने gadgets on the way charge कर सको। लेकिन यहाँ पे यूएसबी और ऑक्स का सॉकेट आपको नहीं मिलेगा। यहाँ पे आपको एक छोटा सा कन्वीनियंस स्पेस मिलेगा। फिर दिए है दो कप होल्डर्स और ये इसका five speed manual gear box with reverse. नीचे की तरफ आपको मिलेगी सिल्वर फिनिशिंग। यहाँ पे एक छोटा सा कन्वीनियंस स्पेस दिया है और ये इसका हैंड ब्रेक, क्रोम टिप का ऑप्शन आपको इसमें नहीं मिलेगा। इसके अलावा बैक साइड में आपको एक और कन्वीनियंस स्पेस मिलेगा और ये इसकी फैब्रिक अपॉल्स्ट्री। सामने के डोर का लुक भी आप देख सकते हो। इसमें फ्रंट में आपको बहुत ही बढ़िया लेग रूम मिलेगा। अब ओपन कर लेते हैं इसके ग्लव बॉक्स को। तो यहाँ पे आपको डिसेंट स्पेस मिलेगा। लाइट और कूलिंग का कोई भी ऑप्शन इसमें अवेलेबल नहीं है। ऊपर की तरफ आपको मिल जाएगी बेज कलर में फिनिशिंग। हालांकि अपर मॉडल्स में यहाँ पे आपको वुडन फिनिशिंग देखने को मिलेगी। यहाँ पे लिखा है इसके एयर बैग के बारे में। को ड्राइवर साइड एसी वेंट आप देख सकते हो। ऊपर की तरफ दिया है एक ग्रैब हैंडल और को ड्राइवर साइड सनवाइज़र में आपको वैनिटी मिरर नहीं मिलेगा। यहाँ पे आपको नॉर्मल I R V M मिलेगा। डे नाइट एडजस्टमेंट का ऑप्शन अवेलेबल नहीं है। और ड्राइवर साइड सनवाइज़र में आपको ना तो टिकट होल्डर मिलेगा ना ही वैनिटी मिरर। तो सामने से हमने अच्छे से बात कर ली है। अब चलते हैं इस गाड़ी के बैक सीट पे। तो ओपन करते हैं इसके डोर को और ये रहा इसका इनसाइड स्पेस। काफ़ी बढ़िया स्पेस आपको मिलेगा और यहाँ पे आपको फिक्स्ड हेडरेस्ट मिलेंगे। डोर का लुक भी मैं आपको दिखा देता हूँ। चारों भी डोर्स आपको बेज कलर में मिलेंगे। डोर के ऊपर दिया है map pocket, one litre bottle holder, फिर दी है स्पीकर ग्रिल। ऊपर की तरफ आपको पावर विंडोज़ के कंट्रोल नहीं मिलेंगे, आपको इसे मैन्युअली अप और डाउन करना होगा। और ये इसका inside door handle, fixed handrest. इसके अलावा यहाँ पे आपको चाइल्ड सेफ्टी लॉक भी मिलेगा। तो अगर आप इसे लॉक रखते हो तो आप अंदर से डोर को ओपन नहीं कर पाओगे। ये इसका डोर लीवर।
चलिए अब चलते हैं गाड़ी के अंदर। तो यहाँ पे मेरी जो हाइट है वो है फाइव फीट एट इंचेस और सामने का सीट फ़िलहाल मेरे हाइट के अकॉर्डिंग एडजस्टेड है। तो मुझे जो लेग रूम मिल रहा है वो आप देख सकते हो। हेडरूम भी बहुत बढ़िया है। चेक करते हैं अंडर थाई सपोर्ट, तो वो भी आपको बेस्ट इन क्लास मिलेगा। रियर में आपको ना तो 12 वोल्ट का चार्जिंग सॉकेट मिलेगा, ना ही एसी वेंट्स। इसके अलावा नीचे की तरफ जो हम्प है वो आप देख सकते हो। तो यहाँ पे तीन लोगों को थोड़ी सी दिक्कत हो सकती है। और ये रियर डोर का लुक, ऊपर की तरफ आपको ग्रैब हैंडल मिलेगा। इसके अलावा रियर में आपको मिलेगा एक केबिन लैम्प, ये आपको हैलोजन में मिलेगा, जिसके लाइट का थ्रो आप देख सकते हो। यहाँ पे फ्रंट में आपको कोई भी केबिन लैम्प ऑफर नहीं किया गया है। और ये आप इसके चाइल्ड सीट एंकर पॉइंट्स देख सकते हो। बेस मॉडल में आपको आर्म रेस्ट का कोई भी ऑप्शन नहीं मिलता है। अपर मॉडल्स में आपको आर्म रेस्ट मिलेगा दो कप होल्डर्स के साथ। और ये इसके बैक सीट से इसके डैशबोर्ड का लुक आप देख सकते हो। अब हम बात करेंगे इस गाड़ी के सेफ्टी की। तो सेफ्टी में आपको मिलती है दो air bags, child seat anchor points, seat belt warning, ABS with EBD, brake assist, engine immobiliser, child safety lock, key left warning lamp and buzzer, headlamp on and low fuel warning, high speed alert system, front seat belt with pre tensioners and load limiters, pedestrian protection compliance और रियर पार्किंग सेंसर जैसे सेफ्टी फीचर्स। अब हम बात करेंगे इस गाड़ी के इंजन स्पेसिफिकेशन की। तो इसमें आपको मिलता है 1.2 लीटर 4 सिलेंडर BS6 petrol engine, जो मैक्सिमम पावर प्रोड्यूस करता है 89 bhp की 6000 RPM पे, और आपको मैक्सिमम टॉर्क मिलता है 113 न्यूटन मीटर का 4400 RPM पे। इसमें आपको माइलेज मिल जाएगा 23.26 किलोमीटर पर लीटर तक का। और अगर बात करें ट्रांसमिशन की तो ये अवेलेबल है 5 स्पीड मैनुअल गियरबॉक्स के साथ में। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है आज की ये वीडियो आपको पसंद आ जाएगी। पसंद आए तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर दीजिए। अगली वीडियो तक दोस्तों हेलमेट पहनिए, सीट बेल्ट पहनिए और सुरक्षित रहिए। धन्यवाद।